विल्कम बेक नाजरीन आज का जो हमारा टॉपिक है वो पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री के हवाले से है आज हम जनरली बात करेंगे कुछ पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री के हवाले से इसको आप क्रिटिसिजम भी कह सकते हैं लेकिन चोंकि यह क्रिटिसिजम नहीं है कुछ points ऐसे हैं जो हम पाकिस्तानी ड्रामा इंडिस्ट्री में देखते हैं जो कि बड़ा clear है जो पाकिस्तानी ड्रामा इंडिस्ट्री है वो बहुत well known है हमारे writers जो है वो कुशिश करते हैं कि वो society के issues को उठाएं और वो ऐसा ड्रामा लिखे या stories बनाएं कि जो realistic हो और वो कमसकम close to reality हो अगर हमारे पाकिस्तानी ड्रामों के हवाले से देखे तो वो पड़ोसी मुल्क में भी बहुत मशूर है और अगर comparatively देखा जाए तो पाकिस्तानी ड्रामा इंडिस्ट्री इंडियन ड्रामों से कही गुना बहतर है कुछ points ऐसे हैं जो generally आप देखेंगे और वो मुसलसल होते जा रहे होते हैं आप हर ड्रामा में देखेंगे तो I think वो dramatized ऐसे किये जाते हैं writers अपने angle से तो वो लिक लेते हैं लेकिन जब वो आप dramatized करते हैं तो वो चीज़े आप देखेंगे वो unrealistic है तो आज हम कुछ ऐसे points point out करेंगे कि जो unrealistic है पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री में सबसे पहले point अगर आप लोग ड्रामा में देखें यानि generally यह कोई specific ड्रामा की बात नहीं हो रही generally आप पाकिस्तानी ड्रामा देखेंगे तो आप लोग को नज़र आएगा कि अगर kitchen का scene है और कोई actress यानि कोई लड़की kitchen में cooking कर रही है तो आप लोग को नज़र आएगा कि वो open hair के साथ यानि बाल को ले चोड़ के और वो kitchen में acting कर रही है या kitchen में कुछ बना रही है तो real situation में कभी बैसे नहीं होता अगर आप खुद देखें kitchen में हमेशा गर्मी रहती है और दूसरी बात यह है वैसे भी real situation में kitchen में अगर आप होते हैं या आप cooking कर रहे होते हैं तो आपके बाल जो है वो cover हुए होते हैं लेकिन इसके बरक्स अगर आप देखें तो drama में किसी भी scene में आप देखें तो आपको open hair ही नजर आएंगे और दूसरा एंगल यह भी है कि जाहर सी बात है बाल जितने भी strong हो वो तूटते हैं और जब आप kitchen में होते हैं गर्मी भी होती है और गर्मी में भी आपको वैसे भी गर्मी में अगर open hair हो तो वो unwirable होता है और kitchen में हमेशा ही गर्मी होती है गर्मी में के मौसम में तो बिल्कुल वो एक अजीब सी situation होती है सर्दियों में भी kitchen में आपको गर्मी महसूस होती है तो यह unreal situation है आप उसको दो एंगल से देखें कभी भी cooking जो है वो open hair के साथ नहीं की जाती है situation में और दूसरा यह है कि गर्मी की बज़ा से भी हम यह अगर kitchen में काम कर रहे हैं तो हम अपने बालों को open नहीं रखते है यह आप लोगों को हर drama में नज़र आएगा पाकिस्तानी drama industry में मैं यह नहीं कहता कि यह writers ऐसे लिखते हैं definitely जब यह dramatized किया जाता है तो वो पिर situation को इस तरह देखा जाता है क्योंकि जाहर सी बात है वो एक scene होता है कुछ seconds क्या कुछ minute के scenes के लिए वो पिर इस तरह की situation बनाई जाती है तो dramatized करने का एक इसमें है कि इसकी बज़ा से यह इस तरह रखा जाता है दूसरा point अगर आप लोगों ने note किया हो पाकिस्तानी drama industry में तो जब भी कोई सोने का scene है या बेड के लिए सोने का time है और वो bedroom में जा रहे है और सोने जा रहा है कोई actor है या actress है तो वो full makeup के साथ सोने के लिए वो ready है या या बेड पे है तो मतलब ये एक बिल्कुल unreal situation होती है अगर आप देखें ये actor के लिए भी है जाहिर सी बात है male female दोनों के लिए है makeup के साथ कोई भी सोने नहीं जाता और ये वैसे भी real situation में भी मुहादो के बंदा सोने जाता है तो ये आपको हमेशा नज़र आएगा bed scene या जाहिर सी बात है जब आप bed scene दिखाते है तो उसके बात से आप ये शो कराते हैं ड्रामटाइस्ट करते हैं कि अब ये रात है सोने का time है bed time है तो पिर उस time इतना full makeup कैसे आप maintain करते हैं और कैसे दिखाते हैं तो ये आप लोगोंने नोट किया होगा कि bed scene और यानि सोने का time वो हमेशा मेकप के साथ ही दिखाया जाता है इसके अलावा और point हम अगर इदर rest करें बहुत सारे points है लेकिन मैं चीदा चीदा बता रहा हूं ताकि आप तोड़ा सा enjoy भी कर सके और आप उसको analyze करते हैं जब कोई भी ड्रामे में आप पाकिस्तानी ड्रामों के हवाले से हम जदरली बात कर रहे हैं कोई भी secret conversation है यानि फोन पे है या कोई एक दो लोग बात कर रहे हैं या किसी के खिलाफ बात कर रहे हैं तो आप लोगोंने नोट किया होगा कि ऐसे dramatize किया जाता है कि वो open door के साथ कि जाता है यानि अगर मैं फोन पे बात कर रहे हूं या कोई एक्टर ड्रामे में दिखाया जा रहे है कि फोन पे बात कर रहे है किसी से बात कर रहे है वो बड़ी secret conversation है या दो लोग दो करेक्टर बात कर रहे है और secret conversation है रूम में है तो आप लोगों को नज़र आएगा कि उस ड्रामों में देखे तो कभी भी जिस तरह की situation हो और secret conversation हो फोन पे हो या लोगों के बीच में हो तो वो डूर जो है वो open आप लोगों को नजर आएगा इसके इलावा एक और point है अगर आप यह बड़ा funny भी है जब भी कुई ऐसा scene है कि जब एक लड़की है या कुई character है वो ग चुड़ने जा रही है RNA घुझ ने जा रही है तो हमेशा उस situation में अगर आपड़ेक हैं तो उन्हों ने जो पैकिंग कर रहे हुते हैं इतने घुझे में भी पैकिंग कर रहे होते हैं झाल दोड़ा सा और भी उर्ड़के जब बशह दो तीन ड्रेस अटाके वह हेंगर उसमें होते है और वह उटाके पेंग करके याणिंग ब कुसी भी बॉक्स तो उस situation को आप analyze करें बस hanger के साथ दो तीन और जल्दी से packing हो जाती है और बाकी सारी चीज़े इग्नोर की जाती है तो ये unreal situation है इसका इलावा एक और भी है जो unethical भी है और वैसे भी पाकिस्तानी महाशरे में ऐसे नहीं होता और वैसे भी unreal सिनारियो है वो पाकिस्तानी ड्र या लाहाफिज या खुदा हाफिज कहने के बगेर फोन बंद कर लेता होता है तो ऐसे तो ना मौशरे में होता भी नहीं है वैसे भी और वैसे भी unethical है कि आप फोन बंद कर रहें या या आप काल खतम कर रहें लाहाफिज या good bye के लावा आप फोन बंद करें ये unreal है और भी बहुट सारे सेनारियो फिनामेन पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्टी Sulies में, या भी तो झान जो इन्रेयल सिच्जुएशन होती है, जो ऑन्रेयलिस्तिक सेनारियोAY सेन्स वो ड्राम Lewis करते हैं, जे तो चंते जो नोट किये जाते हैं और तोड़े से अन्रेल भी है और फनी भी है तो वो मैंने डिसकस किये इसके इलावा हम नेक्स वीडियो में कुछ और भी डिसकस करेंगे आज के लिए इतना ही